महिला समू के नाम पर सैक्ड़ों महिलाओं से ठगी सिक्वरिटी मनी के नाम पर सभी से धाई हजार जमा करा कर कमपनी फरार हो गई गुरुवार को महिलाओं ने कमपनी के आफिस पर पहुच कर हमला पूल दिया बरेली में महिला समू के नाम पर शेहर और गाव की सैक्ड़ों महिलाओं से ठगी कर ली गई पीली भीत वाय पास पर एक कमपनी ने ऑफिस कुड़ो महिलों को लिफाभा बनाने का काम दिया स्क्यूरेटी मनी के नाम पर प्रतेक से धाई हसा जमा करा कर कमपनी फरार हो गई गुरुवा को महिलों ने कमपनी के ऑफिस पर पॉस्ट कर हमला बोल दिया वहाँ पत्राफ करके तोड़ फोड़ की और काफी सामान लूट मज गई वही बरेली में यह पहली बार नहीं की कंपनिया आई और लोगों को चूना लगा कर चली गई क्योंकि बेरोज़कारी के चलते लोगों में पैसा कमाने की लालसा बढ़ती जा रही है जिसके कारण शेत्ती महिलाएं पुरुष नौजवान फर्जी कंपनियों के शड्य अंतर में फस्ते जा रहे हैं देखी ही रिपोर्ट आपने जमा करें आपको अभी तो कोई पेवेंट मिली नहीं मिली आपको को फारा में रसीद दी उन्होंने रसीद हैं तो रसीद दी आप बोले यह मोदी जी ने यह कंपनी खुलवाया है गरीबन के लिए कि जगरीब लोगा है उसके लिए यह काम खुला है मोदी लुद्जी ने भेजा है मेरे को ठगा है पच्चिस सो रुपए वहां पे रेजिस्टेशन के जमा करवाये थे और यह कहा था कि क्या नामे एमेजन फिलिपकार्ट की तरफ से लिए लिफापे बनाने हैं साथ रुपए पर पी हैं उनने चुड़वाया था इनने मंपी के ममी ने चलो तुम्हें कंपिनी वहां काम देगी घर बैठे हमने दो लोगों को पैसा खिटा करके पांच हजार ले गए वहां हमने जमा करा कंपिनी वाला बोला कि एक महीने पर इसी डेट पर तुम्हें माल पहुंचाना होगा पैसा मिल जाएगा हम माल लेकर चले आए घर में थैली बनाने के लिए कहा हूँ यह तैली बनाओ कितने रुपय आपके जमा हुए हमारे दस अजार जमा हुए कितने लोगों के दो लोगों के अभी तक आपको कोई पेमेंट मिली नहीं मिली